नमस्कार, मेरा नाम है shivam kumarlotusway और मैं आज आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ the open window. The open window एक short story है जिसे लिखा है Saki ने। सबसे पहले हम इस लेसन के टाइटल के बारे में जानेंगे। The open window. ओपन का मतलब होता है खुला हुआ और विंडो का मतलब होता है खिड़की या फिर झरोखा। तो इस लेसन के टाइटल का मीनिंग होगा खुली हुई खिड़की या फिर खुला हुआ झरोखा। अब हम राइटर ऑथर Saki के बारे में जानेंगे। Hector Hugh Munro. Hector Hugh Munro का एक बहुत ही प्यारा फोटोग्राफ इस स्लाइड में आप आसानी से देख पा रहे हैं। Saki असल में हेक्टर का पेन नेम है जिसे हम उपनाम भी कहते हैं। हेक्टर का बर्थ हुआ था 18 दिसंबर 1870 में और इनकी मृत्यु हुई थी 14 ऑफ नवंबर 1916 में। Saki एक ब्रिटिश राइटर थे और उन्हें short story का मास्टर भी कहा जाता है। Saki के अब हम कुछ बहुत ही फेमस नोटेबल वर्क के बारे में बात करेंगे, जैसे the toys of peace, the open window जिसे आज हम पढ़ने वाले हैं, द बुल और गैब्रियल अर्नेस्ट। अब हम इस लेसन के एक्सप्लेनेशन पर आते हैं। इस कहानी को समझने से पहले हमें इस कहानी के कुछ किरदारों को समझना होगा। इस कहानी का पहला किरदार है mister framton nuttel. Mister framton nuttel एक मिड एज्ड मैन है। इनकी उम्र लगभग 30 या फिर 40 साल के बीच रही होगी। हालांकि कहानी में इनकी एज डिस्क्राइब नहीं है। इस कहानी का दूसरा कैरेक्टर है मिसेस सैपल्टन का। ये पूरी कहानी मिसेस सैपल्टन के घर पर हो रही है। कहानी का तीसरा कैरेक्टर है वेरा का। वेरा मिसेस सैपल्टन की भतीजी है और ये एक टीन एज्ड गर्ल है। टीन एज से यहाँ पर मतलब है कि ये 14 साल से बड़ी है और 18 साल से छोटी है। अब हम इस कहानी के अगले कुछ किरदारों के बारे में जानेंगे। ये रॉनी है और ये मिसेस सैपल्टन का भाई है। ये कैरेक्टर है मिस्टर सैपल्टन का। मिस्टर सैपल्टन मिसेस सैपल्टन के पति हैं। अगला कैरेक्टर है बर्टी का। बर्टी भी मिसेस सैपल्टन का भाई है। इस कहानी में एक और छोटा सा किरदार है जो कि है मिस्टर फ्रैम्पटन की बहन का। अब मैं आपको ये कहानी बेहद सरल और आसान शब्दों में एक्सप्लेन करूंगा। सीन कुछ ऐसा है कि mister framton nuttel Mrs Sappleton के यहाँ पर आते हैं। मेरी आंटी जल्दी आ जाएंगी। यह बात एक 15 साल की लड़की ने मिस्टर नटल से बड़े ही सेल्फ पॉजेस्ड तरीके से कही। तब तक आप मेरे साथ समय बिता सकते हैं। मिस्टर framton nuttel कुछ ऐसा कहने की कोशिश करते हैं जिससे वे भतीजी की तारीफ तो कर दें, लेकिन आंटी के बारे में कुछ कमतर ना बोले जो कुछ ही देर में आने ही वाली हैं।
नटल ने मन में यह सोचा कि किस तरह इस तरह की फॉर्मल मीटिंग्स और वह भी किसी अजनबी की यहाँ उसके इलाज में मदद करेगी, क्योंकि उन्हें नर्वसनेस की बीमारी थी। जब मिस्टर framton nuttel गांव जाने की तैयारी कर रहे थे, तब उनकी बहन ने कहा था, मुझे पता है यह किस तरह का होने वाला है। उसने कहा था कि तुम खुद को दफन कर लोगे, लेकिन किसी जीवित व्यक्ति से बात नहीं कर पाओगे और इस तरह तुम्हारी नर्वसनेस और बढ़ जाएगी। इसलिए मैं तुम्हारा परिचय जितने लोगों को मैं जानती हूँ उतने लोगों से करवा दूंगी। जितना मुझे याद आ रहा है वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं। अब मिस्टर framton nuttel यह सोच रहे हैं कि Mrs Sappleton उन अच्छी औरतों में आती हैं या नहीं जिनके बारे में उनकी बहन बातें कर रही थी। उनके बीच एक अजीब तरह की शांति थी। तो शांति को तोड़ते हुए भतीजी बोली, क्या आप यहाँ पर बहुत सारे लोगों को जानते हैं? मैं यहाँ पर किसी को नहीं जानता, मिस्टर फ्रैम्पटन ने कहा, पर मेरी बहन यहाँ पर रेक्टरी में रहा करती थी करीब चार साल पहले। रेक्टरी उस स्थान को कहा जाता है जहां पर चर्च के पादरी निवास करते हैं और उसी ने लेटर्स के जरिए कुछ लोगों का इंट्रोडक्शन दिया था। फ्रैम्पटन ने आखिरी बात बड़े ही पछतावे के साथ कही, यानी कि आप मेरी आंटी के बारे में बिल्कुल नहीं जानते। बड़ी स्थिरता से उस जवान महिला ने कहा, मैं सिर्फ उनका नाम और पता जानता हूँ, उस गेस्ट ने कहा। वह ये सोच रहा था कि Mrs Sappleton शादीशुदा हैं या फिर तलाकशुदा, क्योंकि उस घर को देखकर ऐसा लग रहा था कि वहां पर जरूर पुरुष भी रहते होंगे। उनके साथ तीन साल पहले एक हादसा हुआ था, उस बच्ची ने कहा। ये वही समय है जब तुम्हारी बहन शायद यहाँ पर रहा करती होगी। उनके साथ हादसा? मिस्टर फ्रैम्पटन ने कहा। इस शांत से देश में किसी के साथ भी हादसा होना बड़ी अजीब सी बात लगती है। आप ये जरूर सोच रहे होंगे कि हम अक्टूबर के महीने में भी खिड़की को पूरा क्यों खोल के रखा है। उसने एक बड़ी सी फ्रेंच खिड़की की तरफ इशारा करते हुए कहा, जो कि लॉन की तरफ खुलती थी। ये साल का काफी गर्म समय है, मिस्टर फ्रैम्पटन ने कहा, लेकिन क्या इस खिड़की का उस हादसे से कुछ लेना देना है? उस खिड़की के बाहर तीन साल पहले एक दिन मेरी आंटी के पति और उनके दो छोटे भाई शूटिंग करने के लिए खिड़की से बाहर चले गए थे और उस दिन से वे कभी वापस नहीं आए। एक दलदल को पार करते समय जहां पर उनका पसंदीदा शूटिंग का इलाका था, वहां पर वे एक दुर्गम दलदल के टुकड़े में तीनों फंस गए और दलदल ने उन्हें निगल लिया। वह भयानक गर्मी का समय था और क्या आप जानते हैं, कई वर्षों से उनके बारे में कुछ पता नहीं चला। और सबसे भयानक बात यह है कि उनकी बॉडी अभी तक नहीं मिल सकी। बच्चों की आवाज़ खो गई और एक लड़खड़ाते हुए आदमी की आवाज़ बन गई। बेचारी आंटी हमेशा यह सोचती है कि किसी दिन वे वापस आ जाएँगे। उनके साथ उनका छोटा सा ब्राउन कलर का स्पैनियल भी खो गया है और आंटी को यह लगता है कि वह भी इस खिड़की के ज़रिए वापस आ जाएगा। इसलिए ये खिड़की शाम तक खुली रहती है, जब तक कि बहुत सी धूल अंदर ना आ जाए। बेचारी आंटी, वे मुझे कई बार बताती हैं कि किस तरह वे गए थे। उनके पति ने एक वाइट कलर का वाटरप्रूफ कोट अपने हाथों में डालकर रखा था। रोनी और उनका छोटा भाई बर्टी, तुम क्यों चले गए? वह मुझे हमेशा परेशान किया करते थे। जैसे जैसे वह बता रही थी वैसे वैसे वह और भी नर्वस हो रही थी। कभी कभार स्थिर शांत के समय, जैसा कि अभी है, मुझे हर समय ऐसा लगता है कि वे इस खिड़की से वापस चले आएँगे। यह बोलकर वह एक कपकपी के साथ रोने लगी। इतने में ही आंटी वापस आ गई। इस पर से फ्रैम्पटन को बहुत राहत महसूस हुई। आंटी आते से ही माफ़ी मांगने लगी कि वह लेट हो गई थी। मुझे आशा है कि वेरा ने आपका मनोरंजन किया होगा, आंटी ने कहा। वेरा तो बहुत ही मज़ेदार लड़की है, फ्रैम्पटन ने कहा। आशा है आप खुली हुई खिड़की को देखकर बुरा नहीं मानेंगे, मिसेस सैपल्टन ने कहा। मेरे पति और मेरे भाई यहीं से सीधे शूटिंग करते हुए घर आ जाएँगे। वे हमेशा से इसी तरह से आते हैं। वह लोग आज दलदल में छुपकर निशाना लगाने के लिए गए हैं और इसलिए जब वह आएँगे तब वह मेरा प्यारा कारपेट खराब कर देंगे। आप तो जानते ही हैं आदमी लोग किस तरह के होते हैं। उन्होंने बड़ी खुशी से शूटिंग के बारे में बताया कि अब पक्षियों की कमी हो गई है और सर्दियों में बत्तखों को मिलने की संभावना भी बेहद कम हो गई है। मिस्टर फ्रैम्पटन के लिए यह बहुत ही डरावना था। मिस्टर फ्रैम्पटन ने बड़ी बेताबी से टॉपिक को बदलने की कोशिश की। वह थोड़ी कम भूतिया बात करना चाहते थे, लेकिन वह इसमें कुछ हद तक सफल हुए। लेकिन वह ये बड़े अच्छे तरीके से जानते थे कि इनकी होस्टेस यानी कि मिसेस सैपल्टन उनकी बातों पर बेहद कम ध्यान दे रही हैं। उनकी आँखें लगातार खुली हुई खिड़की और लॉन की तरफ़ भटक रही थी। यह एक बहुत ही दुखद संयोग था कि उन्हें इस दुखद एनिवर्सरी पर उस यात्रा का अनुभव करना पड़ा। डॉक्टर ने मुझे कंप्लीट रेस्ट करने के लिए कहा कि आप किसी भी मानसिक और शारीरिक हिंसक प्रकृति से बचें, मिस्टर फ्रैम्पटन ने कहा। मिस्टर फ्रैम्पटन को अब तक ठीक ठाक यह भ्रम था कि जान पहचान वाले लोग आपकी बीमारी और कमज़ोरी के बारे में जानना चाहते हैं। खाने के बारे में उनकी आम सहमति नहीं बनी और फ्रैम्पटन ने बोलना शुरू किया। मिसेस सैपल्टन ने लगभग उबासी लेते हुए ऐन वक्त पर कहा, नहीं, और तभी अचानक वो एकदम सतर्क हो गई, लेकिन मिस्टर फ्रैम्पटन की बात से नहीं। फ्रैम्पटन कपकपी के साथ हल्का घूमे और उन्होंने भतीजी की तरफ संवेदना की निगाहों से देखा। वह बच्ची एक टक उस खुली हुई खिड़की की तरफ देख रही थी और उसकी आंखों में दहशत थी। गहराती हुई शाम को लॉन से तीन व्यक्तियों की आती हुई आकृति दिखी जो खिड़की की तरफ आ रही थी। उन सभी के बगल में बंदूकें थी और उनमें से एक के कंधे पर सफेद रंग का ओवरकोट भार बढ़ा रहा था और एक थका हुआ ब्राउन कलर का स्पैनियल उनकी हील्स के पास था। वह लोग बिना कोई आवाज करते हुए घर के नजदीक आ रहे थे और फिर एक कर्कश जवान आवाज शाम को बोल पड़ी, बर्टी, क्या तुम बंधे हुए हो? फ्रैम्पटन ने कसकर अपनी छड़ी और अपनी टोपी को पकड़ा और वो वहां से भागा। उसके दिमाग में हॉल का दरवाजा, ग्रेवल ड्राइव और मेन गेट का दरवाजा उसके दिमाग में हल्के हल्के से घूम रहे थे। सड़क के किनारे से एक साइकिल चालक आ रहा था। टक्कर से बचने के लिए वह झाड़ियों में घुस गया। हम यहाँ पर है डियर, एक सफेद मैकिंटोश कोट उठाने वाले ने कहा। आप इस फोटोग्राफ में एक मैकिंटोश कोट देख सकते हैं। ये कोट आपको पानी से बचाते हैं और ये कोट जैसा कि आप देख सकते हैं थोड़े लॉन्ग होते हैं और ये लगभग आपकी नी तक आते हैं, तो ये आपको पानी और कीचड़ से बचाते हैं। वह खिड़की से अंदर आ गए और ज्यादातर वह कीचड़ से सने हुए थे, लेकिन उनका ज्यादातर कीचड़ सूखा हुआ था। वह कौन था जो हमें देखकर भाग गया? मिस्टर सैपल्टन ने कहा। वह एक बहुत ही असाधारण व्यक्ति था, मिस्टर नटल, Mrs Sappleton ने कहा। वह सिर्फ अपनी बीमारियों के बारे में बात कर रहा था और भाग खड़ा हुआ, बिना किसी गुड बाय के और बिना माफी मांगे। शायद जब तुम आए तब उसने सोचा होगा कि तुम कोई भूत हो। मुझे लगता है वह स्पैनियल को देखकर चला गया होगा, भतीजी ने बड़े आराम से कहा। उसने मुझे ये बताया था कि उसे कुत्तों से बहुत डर लगता है। एक बार वह शमशान में घिरा गया था, शायद गंगा नदी के किनारे के आसपास, लेकिन वहां पर तभी आवारा कुत्ते आ गए और उस झुंड ने उस पर हमला कर दिया। तब उसे एक नई खुदी हुई कब्र में रात गुजारनी पड़ी। रात भर कुत्ते उस पर गुर्रा कर भौंक रहे थे। यह चीज किसी को भी नर्वस करने के लिए काफी है। इस short story के लास्ट में एक लाइन है, romance at short notice was her speciality, यानी कि जरा से समय में कहानियां बुन लेना वेरा की खासियत थी।
दोस्तों, ये था इस पूरी कहानी का एक्सप्लेनेशन। एक बार मैं आपको ये पूरी कहानी बहुत ही शॉर्टली समराइज कर देता हूँ। मिस्टर फ्रैम्पटन को नर्वसनेस की बीमारी है और वह गांव आते हैं ताकि नए लोगों से मिल सके और अपनी नर्वसनेस की बीमारी को दूर कर सकें। तब वह आंट सेपल्टन के यहाँ जाते हैं, जहां पर उन्हें एक लड़की वेरा मिलती है। वेरा को झूठ मूठ की कहानी सुनाना बहुत अच्छा लगता है। वेरा खुली हुई खिड़की की तरफ देखकर एक कहानी सुनाती है कि तीन साल पहले उस खिड़की से आंटी के पति और उनके दो छोटे भाई वहां से शूटिंग के लिए गए थे, लेकिन वह कभी वापस नहीं लौटे और दलदल में उनकी डेथ हो गई। कुछ देर बाद मिसेस सेपल्टन वहां पर आती हैं और वह अपने पति और अपने दोनों भाइयों के बारे में बात करने लगती हैं, जिसे सुनकर मिस्टर नटल और भी ज्यादा नर्वस हो जाते हैं और वहां से अपनी टोपी और छड़ी लेकर भाग जाते हैं। मिस्टर नटल के भागने के बाद वेरा सभी लोगों को एक और झूठी मूठी कहानी सुनाती है, क्योंकि उसे झूठ मूठ की कहानियां सुनाने में बहुत मजा आता है। आशा करता हूँ आपको ये लेसन आसानी से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए। अपने आसपास सफाई बनाए रखें और अपने जीवन में एक पेड़ जरूर लगाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।